लाश मिली है। तो हम लोग चाहते हैं और सारे लोग हम लोग खड़े होके इनको न्याय दिलाएंगे, चाहे जैसे भी हो। गरीब है तो इसका मतलब ये नहीं कि न्याय नहीं मिलेगा। इसी तरह के खुटार में भी एक कांड हुआ था जिसमें कुएं में फेंक दिया गया, अब पुलिस जो है उसको बे, बेनामी करके घोषित करके और उल्टा पुल्टा केस बना दी। इस
वाले जो बता रहे हैं, एक लड़की अभी बता रही है कि उस, वो लड़की भी आई है, उसके परिवार वाले उसको ले गए। उस दिन से ये चार दिन तक गायब था। गायब क्या था, अब उसके बाद वहां जाने के बाद वो दिखा नहीं है किसी को।
एक वहाँ लाश पड़ी है वार्ड क्रमांक चार में, दारू भट्टी के सामने एक लावारिस घर है, उसी में लाश है। हमने प्रथम दृष्टया वहाँ गया और वहाँ देखने के बाद कोई नहीं हुआ तो मैंने थाने में एफ I R किया।
कि कहीं न कहीं इस लड़के को मारा गया है और मार के ही इसे लटकाया गया है। और जब जिस दिन ये लड़का गायब हुआ है उसके दूसरे दिन इनकी माँ थाने में गई थी रिपोर्ट कराने।
इतना हम अपना एंड में करते सर ना।
हम लोग को बताना चाहिए ना, अगर अगर मेरा भाई भाई परेशान कर रहा था उनकी लड़की को तो बताना चाहिए ना, क्यों नहीं बताया?
दिक्कत था सर, थाने में लान के सर
एक बार आके हम लोग को सावधान तो करना चाहिए था, समझा लो अपनी लड़की को।
मेरा एक लड़का है सर, मेरा कोई
और चलो मेरा भाई गलती भी किया तो एक दो झापड़ मारना चाहिए था, जान से क्यों मारा?
आइए सीधे जुड़ेंगे हम, वार्ड नंबर नौ के पार्षद हैं शेखर सिंह जी और वो वरिष्ठ नेता भी हैं कांग्रेस के। कहीं ना कहीं सवाल जरूर खड़ा रहा मोहित को लेकर, उधर से आए भी हैं कि जो है मोहित को इंसाफ मिल सके। आइए सीधे जुड़ते हैं, जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर घटना के विषय में क्या बोलना चाहेंगे, क्या बोलना चाहेंगे भैया?
देखिए, जो हमें अभी पता चला है वो सरासर मार के फेंकने वाली बातें हैं। वो जो टंगा है कहीं ना कहीं उसके हाथ टूटे हुए हैं और ये टांगा गया है और ये प्यार का मामला था। इसमें घर वालों ने लड़के को बुलाया है। जो घर परिवार के मृतक के परिवार वालों से हमें पता चला है कि उस लड़के का लड़की के माँ बाप पिता जो है उस लड़के को बुलवाया गया। अब बुलवाने के बाद वो कहीं ना कहीं मारा है और मारने के बाद रात में टांग दिया है और ये दो दिन तीन दिन के बाद लाश मिली है। तो हम लोग चाहते हैं और सारे लोग हम लोग खड़े होके इनको न्याय दिलाएंगे, चाहे जैसे भी हो। गरीब है तो इसका मतलब ये नहीं कि न्याय नहीं मिलेगा। इसी तरह के खुटार में भी एक कांड हुआ था जिसमें कुएं में फेंक दिया गया, अब पुलिस जो है उसको बे, बेनामी करके घोषित करके और उल्टा पुल्टा केस बना दी। इसमें ऐसा नहीं होगा, इसमें जो भी होगा निष्पक्षता के साथ होगा, नहीं तो कांग्रेस पार्टी पूरी खड़ी रहेगी इसमें।
कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो आरोपी के जो हौसले हैं इस तरह से बुलंद होते हैं और आगे भी इसी प्रकार की घटनाओं को जो है अंजाम देते हैं। और सही बात है, खुटार में भी इसी तरह का हादसा पेश आया था। आप अभी जुड़ेंगे और कुछ लोगों से बता दें कि जो कुएं में मार के फेंका गया था उसमें भी चोट के निशान मिले थे, वो भी मामला जो है रफा दफा कर दिया गया था। ये जुड़ते हैं दीपेंद्र जी के साथ में, उनसे जानने का प्रयास करेंगे क्या कहेंगे, क्या कहना चाहेंगे भैया?
नहीं, ये ये तो प्रथम दृष्टया यही दिख रहा है कि ये मर्डर करके इसको टांगा गया, क्योंकि चोट के निशान है, दांत टूटा हुआ है, लोग बता रहे हैं हाथ भी टूटा है। तो ये किसी का हाथ टूटा हुआ आदमी कैसे फांसी लगाएगा, ये पॉसिबल भी नहीं है। और लोगों का कहना है कि उस दिन रात को वहाँ बोलेरो देखी गई, कुछ लोग हमसे ये चर्चा कर रहे हैं, वो फुटेज में आ भी जाएगा।
जो समझ में आ रहा है इसको ले आके मारा गया है। और जो इनके लड़की के परिवार वाले जो बता रहे हैं, एक लड़की अभी बता रही है कि उस वो लड़की भी आई है, उसके परिवार वाले उसको ले गए। उस दिन से ये चार दिन तक गायब था। गायब क्या था, अब उसके बाद वहाँ जाने के बाद वो दिखा नहीं है किसी। तो सीधी सी बात है, प्रथम दृष्टया उनके ऊपर तो आरोप लग ही रहा है। तो इस पर पुलिस को एक्शन लेना चाहिए, कुछ ना कुछ एक्शन तुरंत ही तुरंत फौरन लेंगे तो हो सकता है कि उनको षड्यंत्र वगैरह करने का समय ना मिले।
क्या बोलना चाहेंगे प्रोफेसर?
देखिए, प्रथम दृष्टया आज देखने पर तो ये क्लियर है कि इसको हत्या की गई, मारकर वहां लाके फेंका गया हो। कल मुझे मीडिया के माध्यम से, एक संवाद पत्रकार के माध्यम से मुझे जानकारी मिली थी कि एक वहाँ लाश पड़ी है वार्ड क्रमांक चार में, दारू भट्टी के सामने एक लावारिस घर है, उसी में लाश है। हमने प्रथम दृष्टया वहाँ गया और वहाँ देखने के बाद कोई नहीं हुआ तो मैंने थाने में एफ I R किया और एफ I R करने के बाद लाश को उतरवा कर लाया। फिर उनके घर वालों ने कि जैसा कि उनकी एक बहन का बयान है कि लड़की सोमवार के संडे से लड़का गायब है, लड़की वालों के द्वारा बुलाया गया कि आओ मैं तुम्हें शादी करा दूंगा, और सोमवार के सुबह छः बजे वो वो लड़की इनके घर पे आकर लगभग दस चार घंटा रही है, इसके बाद वो चली गई है। लाश देखने पर इसलिए मैं कानून लिपापोती का काम छोड़ दे और तत्काल प्रथम दृष्टया उन पे एफ I R दर्ज कर जांच करके इस गरीब को न्याय मिलना चाहिए। अगर नहीं मिला न्याय तो अभी तो थोड़ी सी ये सीन देखे हैं, आगे और भयंकर सीन देखना पड़ेगा, क्योंकि प्रशासन को इसमें काम करना होगा सच्चाई से, ईमानदारी के साथ इस गरीब को न्याय मिलना चाहिए, चाहे कितने कितना भी पहुंच वाला आदमी हो।
कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो ये एस एफ एल की टीम आई है, बाकायदे बारीकी से जहाँ जहाँ चोट के निशान है फोटोग्राफी हो रही है उसकी, ताकि जांच जो है सही से हो सके और निष्पक्ष हो सके। शव जो है पी एम के लिए भी जाएगा। ये जुड़ते हैं पूर्व पार्षद विमल गुप्ता, उनका क्या कहना है, क्योंकि वो उसी वार्ड से बिलोंग भी करते हैं, क्या कहना चाहेंगे?
ये जो घटना हुई है बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है और ये देखने से ये ज्ञात हो रहा है कि कहीं न कहीं इस लड़के को मारा गया है और मार के ही इसे लटकाया गया है। और जब जिस दिन ये लड़का गायब हुआ है उसके दूसरे दिन इनकी माँ थाने में गई थी रिपोर्ट कराने। उसी समय लड़की पक्ष, कुछ प्रेम प्रसंग का ये मामला है, तो लड़की पक्ष भी रिपोर्ट करने आया था कि मेरे पास लड़का आया था। तो उस समय ही पुलिस को उस लड़की पक्ष को पूछना चाहिए वो लड़का अभी है कहाँ। अगर उस समय एक्शन हो गया होता तो शायद ये घटना नहीं होता। और दूसरी बात है कि लड़के का मित्र और लड़के का बहन बता रही है कि लड़की के पिता फोन करके बुलाया था कि आओ तुम्हारा शादी करवा देते हैं। इसके बाद वो लड़का उसी दिन से गायब है। कई जगह चोट के निशान है इसमें। तो इसका मतलब है कि जब वो बुलाया है और बुलाने के बाद ये घटना हुआ है तो कहीं ना कहीं ये पूरी शंका है कि उन्हीं लोग के द्वारा ये घटना किया गया है। पुलिस को निष्पक्ष जांच करके और इस पर न्याय दिलाने का कार्य करना चाहिए। और हम लोग तो ये चाहेंगे कि इसमें निष्पक्ष हो, नहीं तो आने वाले समय में भी और घटना होगा। अगर ठीक है कोई प्रेम प्रसंग का मामला भी था तो थाना पुलिस था, इनके माता पिता थे, रिपोर्ट करते, और नाबालिग लड़का भी सत्रह साल का है, उस पर इस तरह का घटना नहीं करना चाहिए, यही मैं कहूँ।
कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो मोरवा पुलिस के लोग यहाँ पे मौजूद हैं, आ, आ, पूरे घटनाक्रम पर जो है बारीकी से जांच भी कर रहे हैं और शव को पीएम पीएम के लिए भेजने की तैयारी में जुटे हुए हैं। परिजनों का जो है रो रो कर बुरा हाल है। आ, वो सिर्फ मांग कर रहे हैं कि जो दोषी हैं उनके ऊपर कार्रवाई की जाए। देख रहे हैं, जैसा कि आपको बता दें कि एक हादसा हुआ है, एक लड़के की जो है लाश मिली है फंदे पे लटकी हुई और वो पिछले पाँच दिनों से लापता था।
लड़का को वही मारा है सर, और हमारा किसी से दुश्मनी नहीं है उसको, वही मार के लटका।
कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो मैटर जो है आ, आ, लड़की से जुड़ा हुआ है। आ, बताया जा रहा जो है कि मारपीट का मामला है। अभी इससे पहले आ, कुछ महीने पहले इसी तरह की घटना कुएं में मार के लड़के को फेंक दिया गया था, आ, वो भी लड़की का ही मैटर था। आइए सीधे जुड़ेंगे मोरवा में, आखिर जानने का प्रयास करें लड़के का नाम क्या था, पूरा मैटर क्या है। क्या नाम है आपका?
हमारा पार्वती देवी सर, मोहित बहादुर।
क्या नाम है लड़के का जो खत्म हुआ है? कैसे हुआ हादसा?
वो लड़के वाला मारा, लड़की वाला मारा है सर।
मार के आके कंप्लेन लिखवा दिया है सब, पहले से ही कंप्लेन लिखवा दिया।
कंप्लेन लिखाने आ गए हमसे पहले।
हम लोग गए कंप्लेन लिखवाने, कंप्लेन भी नहीं ले रहा था।
संडे के खोज रहे थे सर, हमने नहीं मिला। फिर रात में भी खोजे, सवेरे ही हम आए, लड़की वहाँ पहुँच गई थी मेरे घर मोहित के पूछने।
पाँच दिन से सब ढूंढ रहे हैं, पांचवें दिन मिले हैं सब।
मेरे घर पहुंची है तो हम लड़की के डाउट किए सर, किसी को नहीं बताया हम थाने तब तो इसका मम्मी और
उसको मारा गया है।
कौन कौन लड़की पहुंची?
वो अजीत से और मुखिरवा के लड़के मोहित है।
किरवा की लड़की है, किरवा की लड़की है, नेहा पांडे।
क्या नाम है आपका? नेहा पांडे। क्या है पूरा मामला बताइए विस्तार से, आराम से बताइए।
उसको मारा गया है, ये लोग मार के आए हैं कंप्लेन लिखवाने के लिए।
मान लीजिए लाश तो लेकिन इसके यहाँ मिली है भट्टी के पास में, वो कैसे?
तो मार के सर यहाँ भी लटका कर देंगे सर, सब टूटा है सर,
हाँ तो मार के उसको वहाँ सब लटका दिए हैं, उसका दांत तो सब टूटा है। अगर फांसी लगाता तो दांत मुंह क्यों टूटता, चेहरे पे मारने का
पूरा
चोट का चोट
निशान क्यों रहता,
फूला हुआ
का निशान है।
चोट का निशान क्यों रहता, ये बताइए ना। कोई फांसी लगाता तो केवल गर्दन पे ही निशान रहता ना, हर जगह हर जगह निशान क्यों है? जलने का भी निशान है, मार मारने का भी निशान है।
सब जगह जला जगह सर सब। हाँ,
दांत मुंह पूरा तोड़ दिए सब मार मार के।
किस पे डाउट है?
और लड़की वाला के लड़की वाला के सर
वही लड़की पे डाउट है, लड़की भी आई थी मेरे घर आई थी लड़की, दूसरे दिन मार करके आई थी, सुबह
कितने बजे आई थी?
सुबह आई थी, उसको भेजा, ये लोग भेजा है थाने में, यहाँ माई बाप पहुंचा है, लड़की के भेजा है मेरे घर।
आई थी लड़की,
अच्छा, ये जो ये जो
मार करके रिपोर्ट
जब
जो
पहले ही लिखवा दिए हैं सब।
हम हाँ
हम लोग रिपोर्ट लिखवाने गए तो पहले पता
ये जो ये इस लड़की इस लड़की से संबंध कब हुआ, संपर्क में कब आया लड़का?
अभी ये तो नहीं जानकारी था सर हमको, हमको नहीं जानकारी था सर, नहीं तो खुद लड़का हम अपने हैंड में करते हैं,
ये सब हम लोग को नहीं पता है, हम लोग को ये सब नहीं जानते ना। हम लोग पता रहता तो हम लोग खुद उसको संभालते ना, समझाते।
इतना हम अपना हैंड में करते सर ना।
हाँ। कुछ दिक्कत था सर तो थाने में लान के कर देता लड़का तो ठीक है मारा
हम लोग को बताना चाहिए ना, अगर अगर मेरा भाई भाई परेशान कर रहा था उनकी लड़की को तो बताना चाहिए ना, क्यों नहीं बताया? एक बार आके हम लोग को सावधान तो करना चाहिए था, समझा लो अपनी लड़की को।
सर, मेरा एक ही लड़का है सर, मेरा कोई
और चलो मेरा भाई गलती भी किया तो एक दो झापड़ मारना चाहिए था, जान से क्यों मारा?
थाने में भी आन के कर देता तो अपना कर लेते, मेरा जान से मार दिया सर, मेरा कोई नहीं है, हम अकेले सर, कोई नहीं मेरा, वही बेटा सहारा था सर।
चाहे थाने में कंप्लेन करके बेड़वा ही देता है, लेकिन जान से क्यों मारा मेरे भाई को, क्यों मारा? हम लोग को इंसाफ चाहिए।
कहीं ना कहीं सवाल जरूर खड़ा होता है। फिर से आपको बता दें कि आज छठे दिन जो है एफ एस एल की टीम यहाँ पहुँच गई है। बॉडी का पूरा जहाँ जहाँ चोट के निशान है उसका फोटोग्राफी कर रहा है और उसके अभी जो है पी एम के लिए जो शव है अभी जाएगा बैढ़न। लेकिन कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो इस तरह का अगर घटना अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं निंदनीय है, जिससे जो अपराधी हैं अगर इस तरह का और भी अगर कोई हादसा होता है तो जो मारपीट कर रहे हैं, इस तरह का अंजाम दे रहे हैं, कहीं ना कहीं ये सवाल जरूर खड़ा होता है कि उनको कहीं ना कहीं संरक्षण प्राप्त है। लेकिन जिस प्रकार से चोट के निशान दिख रहे हैं उसको देखने के बाद पी एम के बाद ही पूरा सारा खुलासा होगा कि आखिर इसकी मृत्यु कैसे हुई है। लेकिन चलते चलते एक चीज़ बोलना चाहेंगे, सजग रहें और सचेत रहें ताकि इस तरह कोई वारदात ना हो। तो बने रहें pol khol post के साथ। अगर आप फेसबुक पे समाचार देख रहे हैं तो शेयर करें, लाइक करें पेज को। धन्यवाद।